दोस्तों, उत्तर प्रदेश में जिस तरीके से उपचुनाव हुए, जिस तरीके से कानून नियम सबको तार तार कर दिया गया और जहां पर सच्चे पत्रकारों ने अपनी ईमानदारी से पत्रकारिता की, अब उस पत्रकार को डराया जा रहा है, धमकाया जा रहा है। इनफैक्ट उसे डरा धमका कर कहीं छुपा दिया गया, कहीं बंद कर दिया गया, जिसका आरोप खुद पत्रकार लगा रहे हैं। जी हां दोस्तों, जब सच दबाया जाने लगे, जब छुपाया जाने लगे, तो आप समझ जाइए कि क्या हो रहा है, किस तरीके से चुनाव का मजाक बनाया जा रहा है और एक पार्टी के लिए जीत ही सब कुछ है। क्योंकि कहती है ना कि हम पत्रकारों को नहीं डराते हैं, नहीं धमकाते हैं, तो फिर ये क्या है? क्योंकि उत्तर प्रदेश से पत्रिका के पत्रकार को जिस तरीके से डराया गया, धमकाया गया, उनके सारे बैकअप, उनके सारे वीडियो को डिलीट कर दिया गया, ये अपने आप में बड़े सवाल खड़े करते हैं। दरअसल दोस्तों, आपको बता दें कि पत्रिका के पत्रकार जो है उपचुनाव को लेकर कवरेज कर रहे थे। जिस तरीके से पुलिस बर्बरता कर रही थी, लोगों को परेशान कर रही थी, डरा रही थी, धमका रही थी, उसका पूरी तरीके से वो कवरेज कर रहे थे। लेकिन जैसे ही पुलिस वाले को ये पता चला तो पुलिस वाले से ये सहन नहीं हुआ और उन्होंने सीधे तौर पर पत्रकार को उठाया, उनके फोन को फॉर्मेट किया और तमाम चीजों को, तमाम वीडियो ऑडियो सबको डिलीट कर दिया गया ताकि सच लोगों के सामने ना आ सके। जिस तरीके से कल आपने देखा कि समाजवादी पार्टी की तरफ से कैसे आरोप लगाया और कहा गया कि पुलिस प्रशासन BJP के साथ मिली हुई है, BJP के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चुनाव लड़ा रही है, चुनाव देने के, वोट लेने के लिए जो भी लोग जा रहे हैं उनको डराया जा रहा है, उनको धमकाया जा रहा है और मुसलमान नाम देखकर तो उन्हें फटकार करके भगा दिया जा रहा है। ऐसे तमाम वीडियो सोशल मीडिया पर समाजवादी पार्टी की तरफ से शेयर किया गया था। लेकिन अब इस मामले में एक अहम बात सामने आई है। वो अहम बात यह है कि अब पत्रकारों पर भी शिकंजा कसना पुलिस ने शुरू कर दिया है। डराना, धमकाना, उनके फोन छीन लेना अब ये आम हो गया है, क्योंकि जो दलाल है वो दलाली करते हुए हाँ जी हाँ जी मिला बोलते हैं तो उन पर कुछ कार्रवाई नहीं होती, उल्टा उनको संरक्षण दिया जाता है। अगर वो किसी मामले में जेल चले जाते हैं तो उनको आनन फानन में रिहाई मिलती है, लेकिन जो सच दिखाते हैं, जो सच बोलते हैं, उनके साथ क्या हश्र कर रही है एक पार्टी, वो आपके सामने है। भारतीय जनता पार्टी कहती है कि अपराध मुक्त हो गया है, पुलिस प्रशासन जो है उत्तर प्रदेश में अनुशासन के साथ रहती है, मदद करती है लोगों का। कैसे मदद कर रही है? जब पत्रकार सच दिखाने जाते हैं तो उनको बंदी बना लिया जाता है, उनके फोन छीन लिए जाते हैं। ऐसे मदद हो रहा है, ऐसे भयमुक्त प्रदेश बनाया है योगी जी ने। क्या इसी को भयमुक्त प्रदेश कहा जाएगा जहां पर पुलिस प्रशासन पर सीधे तौर पर संगीन आरोप लग रहे हैं? दोस्तों, आपको बता दें कि जनार्दन पांडे ने ट्वीट किया और इसकी जानकारी दी है कि रामपुर में वोटिंग के दौरान हकीकत को बताने वाले दो रिपोर्टर्स को पुलिस ने देर रात छोड़ा, उनको बंदी बना लिया था। इससे पहले उनके फोन रिसेट किए, गूगल बैकअप से सारा रिकॉर्ड हटवाया और फेसबुक आईडी ओपन करके वायरल हो रहे दो वीडियो को पत्रिका यू पी के फेसबुक पेज से डिलीट करवाया। इस कदर जो है यहाँ पर लोगों को डराया धमकाया गया है। सीधे तौर पर आरोप लगाया जा रहा है कि पुलिस जो है गुंडागर्दी पर उतर आई थी। सुमित यादव ट्वीट करते हुए लिख रहे हैं, ये भी शायद पत्रकार हैं, इनके प्रोफाइल में भी पत्रकार लिखा हुआ है और ये वेरीफाइड अकाउंट लिखते हैं कि पत्रकार हो तो कुछ भी दिखाओगे, पुलिस और सरकार से पूछा पूछे बिना खबर करेंगे। बीस साल की कठोर सजा मिलनी चाहिए थी, लेकिन दया दिखाते हुए चौबीस घंटे में ही छोड़ दिया, thank you बोलना चाहिए। ये इन्होंने तंज कसा है कि क्या हालत हो गई है, बीस साल से कम सजा नहीं होती है, अगर सच दिखा दोगे तो इनको सजा होती है, लेकिन यहाँ पर तो चौबीस घंटे के अंदर इन लोगों ने छोड़ दिया है। आगे आपको एक और ट्वीट दिखाते हैं। ये मनोज काका का वीडियो है जो इन्होंने कल रीट्वीट कल ट्वीट किया था और लिखा था कि रामपुर में देखिए ए एस पी संसार सिंह गुंडागर्दी, वोट भी नहीं दे रहे हैं, गुंडागर्दी कर रहे हैं। दूसरा, मीडिया के लोगों के साथ बदसलूकी कर रहे हैं, धक्का मुक्की कर रहे हैं, धक्का देकर भगा रहे हैं। जब आजम खान के बेटा अब्दुल्ला आजम खान ने सवाल किया तो उसे नागवार लगा और फिर क्या यही निष्पक्ष चुनाव हो रहा है। इसी वीडियो को फिर से जनार्दन पांडे ट्वीट करते हैं, ये भी पत्रकार हैं और ट्वीट करते हुए लिखते हैं कि इस वीडियो के बाद, जी हाँ, इस वीडियो के बाद इस वीडियो में दिख रहे पत्र, पत्रिका न्यूज के रिपोर्टर जनरो विकास और अंकुर प्रताप सिंह को पुलिस ने हिरासत में ले लिया, उसके साथ बदसलूकी की, उनका मोबाइल तोड़ा और माइक भी तोड़ा, अब भी गंज थाने में बिठाया हुआ है। और चौबीस घंटे के बाद जब पूरी चौबीस घंटा जब पूरा हुआ तब इनको छोड़ा गया है। इस तरीके से पत्रकारों के साथ उत्तर प्रदेश में सुलूक हो रहा है। आशीष उर्मिलिया लिखते हैं कि रामपुर में अपना घर छोड़कर बीते पंद्रह दिनों से दिन रात रिपोर्टिंग कर रहे पत्रिका के पत्रकार विकास सिंह के साथ ए एस पी संसार सिंह की ये गुंडागर्दी बर्दाश्त और समझ दोनों से बाहर है, क्योंकि जिस तरीके से पुलिस वालों का काम होता है वो अपना काम नहीं कर रहे हैं। आगे फिर से इन्होंने एक और ट्वीट किया है और लिखा है जनार्दन पांडे ने कि रामपुर एस पी संसार सिंह के आदेश पर पत्रिका के रिपोर्ट विकास सिंह और अंकुर सिंह को गंज थाने में बिठाया गया। ये एस एस पी का आदेश था। उसने बदसलूकी भी की गई और उनके माइक और फोन तोड़ दिए गए और जब जनता ने उनसे सवाल पूछा तो जनता को भी वो डराने धमकाने लगे और उनको बोल रहे हैं कि आप क्या करोगे, हम जो भी कर रहे हैं सही कर रहे हैं। तो इस तरीके से तमाम लोग जो हैं वो ट्वीट कर रहे हैं। आगे दोस्तों एक और ट्वीट है इसी वीडियो को ले इसी वीडियो पर श्यामू यादव नाम के यूजर हैं, वो लिख रहे हैं चुनाव आयोग की सारी हदें पार कर कर दी गई है पुलिसिया तंत्र के द्वारा। चुनाव आयोग का नाम परिवर्तित करके कठपुतली आयोग कर देना चाहिए, क्योंकि ऐसे शब्दों का इस्तेमाल भी किया गया है दोस्तों कि मैं वो शब्द इस्तेमाल नहीं कर सकती हूँ क्योंकि इन्होंने लिखा है। ये लिखते हैं डैश डैश ईमान बेचती और आप तो संकल्प और रूह तक बेच डाला है, नकारी पुलिस, यू पी पुलिस। इस तरीके से श्यामू यादव जो है वो लिख रहे हैं।
इस तरीके से तमाम लोग दोस्तों ट्वीट कर रहे हैं और लिख रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में सच दिखाने वाले, सच बोलने वाले पत्रकारों का यही हश्र होता रहा है। आज पहली बार नहीं है जब नमक रोटी वाला, जो मिड डे मील वाला स्टोरी दिखाया था, हालांकि वो पत्रकार हमारे बीच नहीं रहे हैं, वो उनकी मृत्यु हो गई है, कैंसर हो गया था, लेकिन जब उन्होंने सच दिखाया था, लोगों तक सच बयां किया था कि कैसे जो है यूपी में विकास की नई नई तस्वीर जो छपाई जाती है स्कूलों की और तमाम अस्पतालों की, तो उस स्कूल में जाकर वो मिड डे मील का पूरा का पूरा जो है उन्होंने रिपोर्टिंग किया था, जहां पर सारा भेद खुल गया था कि बच्चों को नमक रोटी खिलवाया जा रहा था। और जब उन्होंने ये पूरा सच दुनिया के सामने लाया तो उस पत्रकार को जेल के अंदर ठूस दिया गया और कई महीनों तक वो जेल के अंदर रहे। तो ऐसे जो है पत्रकारों पर दबिश बनाया जाता है। और एक पत्रकार हमारे नोएडा में है, जी हाँ, फिल्म सिटी में है, जहां पर बैठकर वो सारी चाटुकारिता की हद खो बैठे हैं। चाटुकारिता किसे कहते हैं उसकी भी निचले स्तर पर जा पहुंचे हैं। चाटुकारिता तो ये आठ साल से कर ही रहे थे, लेकिन चाटुकारिता का भी जो निम्न स्तर है उस तक जा पहुंचे हैं, क्योंकि ये जनता को बुरा भला, जनता को गाली देने से भी चूक नहीं रहे हैं। अगर एक पार्टी को हार का सामना महसूस करना पड़ रहा है तो ये लोग तिलमिला रहे, ये लोग छटपटा रहे, जैसे यही पार्टी उठे थे और इनको हार का सामना करना पड़ा है। ऐसे तो नेता और मंत्री भी जब हारता है दोस्तों तो इतना छिलमिलाहट नहीं होता है, इतना तड़प नहीं होता है जितना फिल्म सिटी में बैठे पत्रकारों को तड़प होता है। अगर यही पत्रकार सच्चाई से, ईमानदारी से अपना काम किए होते तो आज इनकी हिम्मत नहीं होती कि जो जमीनी स्तर पर पत्रकारिता कर रहे हैं, जो सच दिखाने के लिए खड़े हैं, डट कर सामना कर रहे हैं, तो पुलिस वाले हाथ नहीं लगाते। लेकिन अफसोस की बात कि ये जो दलाली का जो निवाला इनके अंदर घुसता गया आठ साल तक, और आठ साल का यही नतीजा है कि अब ये जनता को गाली देने से भी नहीं चूकते हैं, जनता को बदनाम, अनपढ़, अशिक्षित, जाहिल कहने से भी नहीं, जरा सा भी परहेज नहीं करते। सीधे सीधे खुल्लम खुल्ला कहते हैं कि अमीरों की सरकार है और अमीरों को, अमीर ही इनको वोट देती है, गरीब और जो अनपढ़ हैं वो आम आदमी पार्टी और विपक्ष को वोट देती है। तो ये इनका एजेंडा है और टीवी पर चल भी रहा है। सबसे बड़ी बात दोस्तों, जो अपने आप को कहती है कि देश के सबसे सर्वश्रेष्ठ चैनल है, देश के सबसे बड़े चैनल है, उस चैनल पर इस तरीके की पत्रकारिता होती है। किसी ने सवाल उठाया कि किस तरीके से उत्तर प्रदेश में पुलिस वालों की गुंडागर्दी, जिस तरीके का आरोप समाजवादी पार्टी लगा रही थी कि गुंडागर्दी कर रही है, किसी ने उस पर कवर कवरेज किया, किसी ने खबर दिखाया, इन पत्रकारों को लेकर आवाज उठाया? नहीं, नहीं उठा आवाज, क्योंकि इनके गले में बड़ी वाली हड्डी है और ये हड्डी तब निकलेगी जब इनको समझ में आएगा, जब इन पर घास गिरेगा। अभी तो ये भक्ति में इस कदर लीन है कि इनको ना दिन दिखाई दे रहा है ना रात। अगर आका कहेंगे कि दिन में रात है और रात में दिन है तो ये वही बोलते हुए नजर आएंगे। तो इनकी असलियत, उनकी सच्चाई अब आप सबके सामने है कि सच्चे पत्रकारों को पत्रकारिता करने से कैसे रोका जा रहा है, उन पे कैसे अड़ंगा लगाया जा रहा है, उनको कैसे कैद कर लिया जा रहा है, और अगर उससे भी मन नहीं भर रहा है तो उनका डिवाइस तोड़ दिया जा रहा है, उनके कैमरे को तोड़ दिया जा रहा है, उनके फोन को तोड़ दिया जा रहा है, उनका माइक छीन लिया जा रहा है। ये हो रहा है उत्तर प्रदेश में, जहां पर बड़े बड़े वादे और बड़े बड़े पोस्टर लगाकर देश और दुनिया में गाना गाया गया था कि अपराध मुक्त प्रदेश है, भय मुक्त प्रदेश है, यहाँ पर सब सुरक्षित है। पहले की सरकार में जंगल राज था, गुंडा राज था, लेकिन यहाँ पर पुलिस का काम क्या है वो आपके सामने है। दोस्तों, इस पूरे रिपोर्ट को लेकर आप क्या सोचते हैं, आपकी क्या प्रतिक्रिया है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। साथ ही साथ the nation को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।